नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज का जो शेयर है वह TGV Sraac Ltd का है। उसके बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो दोस्तों आज है बाईस दिसंबर और सुबह के नौ बज के दस मिनट और नौ बज के पचास मिनट हो रहे हैं। लाइव मार्केट ओपन है, बट टीवीजी के अंदर मुझे लगता है जो गिरावट होती है वो गिरावट हो चुकी है। अब इसमें अब ट्रेंडिंग के फॉल, अब ट्रेंडिंग बढ़ जाएगा शेयर, तो आप इसमें सही समय पर आप बाय एंड एग्जिट कर सकते हैं। पहले भी मैंने इसमें कॉल दिया था जब मेरे दोनों टारगेट हिट हुए थे। अब समझाता हूँ थोड़ा बहुत इसका ओवरव्यू कंपनी के बारे में। तो ये देखिए, मैंने कंपनी की वेबसाइट ओपन कर ली है टीजीवी। तो टीजीवी का पूरा नाम है, थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा क्या है इसका पूरा नाम, टीजीवी ग्रुप, ठीक है। ये केमिकल सेक्टर की कंपनी है, ठीक है। इनका बेसिकली काम क्या मैन्युफैक्चर एंड एक्सपोर्ट, ठीक है, pharma and health care, power and infrastructure, hospital and education. तो ये ये देख सकते हैं आप इनका प्रोडक्ट क्या है हेल्थ के अंदर रैबिज के जो भी वैक्सीनेशन होती है उसको उसको इंट्रोड्यूस यही करती है। इनके शॉप है, इनके कई सारे, ठीक है, रॉयल के नाम से इनका शॉप है। इनका पावर सेक्टर में भी देखिए, बिजली उत्पाद में भी इनका, ठीक है ना। तो इनका रिन्यूएबल विंड मिल्स भी इनकी, तो ये इनके वर्किंग है। रॉयल मौर्या होटल्स के नाम से इनका हॉस्पिटल हॉस्पिटल होटल्स है। तो ये बेसिकली इनका ओवरव्यू, इनका मोटा मोटा ओवरव्यू, इनका काम क्या है। और बेसिकली कंपनी केमिकल सेक्टर में है। केमिकल सेक्टर की अभी डिमांड खत्म नहीं हुई है। आने वाले टाइम पे केमिकल की डिमांड डे बाय डे बढ़ रही है और केमिकल सेक्टर में जिस तरह से तेज़ी देखने को मिल रही है वो तेज़ी आने वाले टाइम पर और देखने को मिलेगी, ठीक है ना। अब कंपनी के बारे में थोड़ा बहुत समझ समझ लिया, आपको समझा दिया, बस इसके बारे में समझते हैं कि भाई देखिए ये मेरा अपने यूट्यूब चैनल है। देखिए मैंने इसमें तीन महीने पहले कॉल दिया था इसी के अंदर, ये दिखाता हूँ मैं आपको। तो जब मेरे दोनों टारगेट दोनों टारगेट हिट हुए थे उस टाइम पर, ये दिखाता हूँ मैं आपको। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे ये आने वाला है अभी टीजीवी का ग्रुप। देखिए टीजीवी ग्रुप का देखिए मैंने कॉल दिया था तीन मंथ्स पहले। तो ये देखिए सार्क TGV Sraac Ltd, तो ये देखिए इस तक टारगेट दिए थे 55 और 65 तक के, वो टारगेट हिट हुए थे। तो अब मुझे लगता है कि अब इसमें दोबारा से ट्रेंड रिवर्सल आने वाला है, ट्रेंड वापसी आने वाला है। तो आप समझते हैं इसके अंदर चल क्या रहा है। तो TGV Sraac Ltd का पूरा नाम है Sree Rayalaseema Alkalies and Allied Chemicals Limited, Sree Rayalaseema Alkalies Alkalies and Allieds Chemical Limited, ठीक है। कंपनी कब से nineteen eighty, nineteen eighty one से है, इंडिया की कंपनी है। आज ये दो परसेंट की तेज़ी के साथ ट्रेड कर रहा है। तो अब इसके अंदर देखते क्या होता है। आज ये ओपन होता है, ये ओनली आपको बीएसई पे मिलेगी कंपनी, बीएसई पे कंपनी है ओनली रजिस्टर्ड, बीएसई के अंदर ये इसका ट्रेड शेयर ट्रेड इसका तो बीएसई के ऊपर ट्रेड करता है। तो ये ओपन होता है पैंतालीस रुपये पैंसठ पैसे का, हाई मारा छियालीस रुपये का, लो मारा पैंतालीस रुपये पचास पैसे का, फिफ्टी टू हाई है छियासठ रुपये सत्तर पैसे, फिफ्टी टू लो है चौबीस रुपये दस पैसे का।
पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने माइनस में छः परसेंट रिटर्न दिए हैं, वन मंथ के अंदर अभी तक इन्होंने माइनस में दो परसेंट रिटर्न दिए हैं, सिक्स मंथ के अंदर अभी तक इन्हें forty seven point thirty percent इसमें पॉजिटिव रिटर्न दिया, ईयर टू डेट के अंदर अभी तक इन्हें फिफ्टी टू परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव के अंदर। तो ये इसका ओवरव्यू। आप थोड़ा सा क्वार्टर टू के रिजल्ट के बारे में देख लेते हैं, क्योंकि मैंने उसके बाद क्वार्टर टू के रिजल्ट की अपडेट नहीं दी थी। तो टीजीवी ग्रुप का शेयर है, तो बेसिकली TVG Sraac Limited, तो इनका मार्केट कैप है चार सौ four four hundred seventy nine crore का, स्टॉक पे ये तेरह पॉइंट वन है, R O return R O C इसका है नौ पॉइंट तीस परसेंट, बुक वैल्यू इसकी है फिफ्टी उनसठ पॉइंट चार, R O return of equity इसकी five point zero seven percent, face value इसकी दस रुपये की कंपनी ने अभी तक डिविडेंड नहीं दिया है। तब देखिए इसके अंदर पॉजिटिव क्या है, कंपनी का स्टॉक ट्रेड कर रहा है बुक वैल्यू के आसपास ही ट्रेड कर रहा है, zero point seventy five times in its book value, ठीक है। अब इसका क्वार्टर टू के रिजल्ट की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो देखिए इनका जो क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था वो लैक्स में आया था, तो इसका ओवरव्यू देखते हैं। पहले सितंबर क्वार्टर के अंदर दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस सितंबर क्वार्टर टू के अंदर इनकी सेल हुई थी तीन सौ पाँच लाख की, इनका ऑपरेशन प्रॉफिट आया था उनचास लाख का, नेट प्रॉफिट आया था पंद्रह लाख का, इनका ईपीएस आया था तेरह वन पॉइंट थर्टी सेवन। वहीं जून क्वार्टर के अंदर इनकी सेल थी दो सौ इक्यावन लाख की, वो बढ़ के इनका प्रॉफिट ऑपरेशन प्रॉफिट आया था उनतालीस लाख का, नेट प्रॉफिट इनका दस लाख का था और ईपीएस था इनका zero point ninety one percent. तो आप देख सकते हैं इनकी सेल में जो इजाफा देखने को मिला है, ठीक है ना, यानी पचास लाख की सेल, साठ लाख की सेल का इजाफा देखना दो सौ इक्यावन से तीन सौ पाँच, और इनका ईपीएस में ग्रोथ देखने को मिली है जीरो पॉइंट नाइन्टी वन से जीरो पॉइंट थर्टी सेवन, ठीक है, और नेट प्रॉफिट में पाँच परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है, दस लाख से पंद्रह लाख हुआ है। अब सितंबर दो हज़ार इक्कीस ईयर ईयर वाइज देखेंगे तो सितंबर दो हज़ार बीस बीस के अंदर इनका सेल थी दो सौ बावन लाख की, इनका प्रॉफिट आया था चालीस लाख का और ऑपरेशन प्रॉफिट इनका है उनचास लाख का, यानी नौ परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है। नेट प्रॉफिट आया इनका ग्यारह लाख का, वो चार परसेंट की ग्रोथ इसमें देखने को मिली है, चार पाँच परसेंट की ग्रोथ नेट प्रॉफिट में। ईपीएस इनका वन पॉइंट था, वो बढ़ के हुआ वन पॉइंट थर्टी सेवन, यानी zero point thirty seven percent की ग्रोथ देखने को मिली ईपीएस में थर्टी सेवन परसेंट की। तो ये देखिए ईपीएस में भी ग्रोथ देखने को मिली, सेल वाइज सेल में ग्रोथ देखने को मिल रही है। सितंबर क्वार्टर इनकी सेल अच्छी हुई है और इनका प्रॉफिट भी आया कंपनी में, ठीक है ना। तो बेसिकली ईपीएस में ग्रोथ देखने को मिली है, सबसे अच्छा प्लस पॉइंट है कंपनी के अंदर ईपीएस में ग्रोथ देखने को मिली है। तो इंडिकेशन हमें क्या देखना होता है, हमारे को जब भी हम किसी भी शेयर में होल्ड करते हैं उसका ईपीएस जरूर चेक करिए, उसकी सेल बढ़ रही नहीं बढ़ रही वो जरूर देखिए। तो इसकी सेल में ज़्यादा देखने को मिले, ये ईयर वाई भी देखने को मिला है, क्वार्टर क्वार्टर वाई भी देखने को मिला है। इसके नेट प्रॉफिट में ग्रोथ देखने को मिल रही है, इसके ईपीएस में ग्रोथ देखने को मिला है। मॉरल द स्टोरी है कि कंपनी का क्वार्टर टू का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया था। बाकी कंपनी के थोड़ा उतार चढ़ाव कर जाए, थोड़ा धीरे धीरे कम कर रही है, डेज को कम कर रही है, वो धीरे धीरे और भी अब ट्रेंडिंग देखने को मिलेगा। तो अब इसके अंदर देखते हैं थोड़ा सा ओवरव्यू। मैं tickertap की साइड पर आ चुका हूँ। tickertap की साइड पर ज़्यादा कुछ नहीं, केमिकल सेक्टर की कंपनी है, ठीक है।
ये ईयर वाली कंपनी प्रॉफिट में चलती है, ऐसा नहीं कंपनी लॉस में, कंपनी प्रॉफिट मेकिंग चलती है। बाकी अदर ईयर से दूसरे ईयर से कंपेरिजन कम अप डाउन चलता है, बाकी कंपनी प्रॉफिट में चलती है, ये भी अच्छा इंडिकेशन है कंपनी के अंदर। अब चलते हैं इसके चार्ट पे, मॉरल तो मेन मेन कहानी इसके चार्ट पे चलता है, चार्ट पे देखते हैं क्या चल रहा है इस टाइम पे। ये देखिए इसका मैंने डेली चार्ट ओपन किया तो कल के दिन इसमें बनी थी ग्रेव स्टोन डोजी बनी थी इसके अंदर। कल के दिन क्या बनी थी, ग्रेव स्टोन डोजी मिली थी, उससे पहले बनी थी इन्वर्टेड हैमर कैंडल। तो ग्रेव स्टोन डोजी जब भी बनती है यानी लोअर में बनेगी तो वो गिरावट खत्म होने का इंडिकेशन देती है, अपर में बनती है ग्रेव स्टोन ग्रेव स्टोन डोजी तो उसका इंडिकेशन होता है कि अब इसमें तेजी खत्म होने वाली है। तो ये इंडिकेशन दे रहा है कि इसमें गिरावट खत्म होने वाली, गिरावट के बाद इसमें आज जो ड्रैगन फ्लाई ड्रैगन फ्लाई जो कैंडल बन रही है आज के दिन पे, ड्रैगन फ्लाई डोजी कैंडल जो बन रही है, तो ये इंडिकेशन दे रहा है इसमें अप ट्रेंडिंग था। देखिए दो दो इंडिकेशन, दो कैंडल हमें दो दिन लगातार तीन दिन से देखने को मिली है, इसका मतलब इसमें इंडिकेशन है अप ट्रेंडिंग का दिख रहा है। अब मुझे लगता है कि यहाँ से अब रिवर्सल ट्रेंड होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ से 40 के स्टॉप लॉस से बाय करिए। कितने के स्टॉप लॉस से, 40 के स्टॉप लॉस से बाय करिए, क्योंकि देखिए आरएसआई पे इंडिकेशन दिख रहा है, एमएससीडी पे भी थोड़ा थोड़ा इंडिकेशन दिख रहा है। तो आरएसआई पे तो इंडिकेशन दिख चुका है कि फोर्टी फाइव का वो हो चुका है, तो इंडिकेशन आ चुका है आरएसआई पे। तो हमें क्या करना है, इसमें फोर्टी के स्टॉप लॉस से बाय करिए। इसमें पहला टारगेट है मेरा यहाँ से फोर्टी एट का, वो इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो ये कैंडल है, ये कैंडल कितने की, 48 की, 48.72 की। तो ये कैंडल जैसी कवर करेगा, क्योंकि इस कैंडल के ही लेवल पे आ रहा है इस टाइम पे शेयर, इस टाइम पे थोड़ी देर में इस लेवल पे आ जाएगा, कल या कल परसों के दिन में। ये थोड़ा होल्डिंग पेशेंस वेट करता है, डेढ़ एक एक, एक महीने के अंदर सारे टारगेट हिट हो जाएंगे इसके, तो आपको पेशेंस से होल्ड करके रखना है इसको। तो 48 का पहला टारगेट आएगा, पहला टारगेट जैसे हिट होगा तो जैसे ये कैंडल पे आएगा, तो ये कैंडल जैसे खत्म होगी, कैंडल है 55.80 की, तो तिरपन रुपये का दूसरा टारगेट है, जैसे तिरपन को पार करेगा तीसरा टारगेट है मेरा साठ रुपये का, तीसरा टारगेट है मेरा साठ रुपये का, क्योंकि जैसे इसमें रिवर्सल जैसे बैक मारेगा, क्योंकि देखिए ये करेक्टिव है, क्योंकि इसी लेवल को टच करके फिर से वापस कराए तो फोर्टी का स्टॉप लॉस रखेंगे। इस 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 कैंडल को जैसे कवर करेगा तो वैसे इसमें पहला टारगेट आएगा फोर्टी एट का, दूसरा टारगेट तिरपन रुपये का, तीसरा टारगेट साठ रुपये का, तीन टारगेट बाय करिए, पैसा होल्ड रखिए। आप थोड़ा वीकली चार्ट भी देख लेते हैं इसका, तो वीकली चार्ट पे भी इंडिकेशन अच्छे खासे दिख रहे हैं हमारे को, ज़्यादा कोई पैनिक होने का चार्ट देखिए। वीकली चार्ट पे जो इन्वर्टेड जो हैमर कैंडल बुलिश ट्रेड हो रही है दिस वीक, तो इसका इंडिकेशन दिख रहा है कि भैया इसमें अब ट्रेंडिंग फॉल आने वाला है, बाकी इसमें गिरावट नहीं है। मैंने बताया था देखिए फोर्टीन थर्टी नाइन की कैंडल है, तो फोर्टी के स्टॉप लॉस से बाय करिए। पहला टारगेट आपका आएगा अड़तालीस का, दूसरा टारगेट तिरपन का, तीसरा टारगेट साठ रुपये, तीन टारगेट बाय करिए, पैसा होल्ड रखिए। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.